हमारा चैप्टर है poverty as a challenge. ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसमें से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं और इस ये स्कोरिंग भी है। सिंपल सा चैप्टर है, बहुत ही स्कोरिंग है, बस इसका हमें आंसर करना आना चाहिए कि हमें किस तरह से आंसर करना है। तो मैंने कोशिश किया है कि हम पॉइंट्स में चीज़ों को यहाँ पे ठीक तरह से शो कर पाएँ। तो अब इसको देखने के बाद बुक को भी देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसमें सब कुछ कवर है जितना भी इम्पोर्टेंट है। अच्छा, तो सबसे पहली चीज़ इसके अंदर क्या बताई है, कुछ फैक्ट्स बता रखे हैं जिसके थ्रू हम देख सकते हैं कि इंडिया में गरीबी का प्रॉब्लम कितना ज़्यादा सीवियर है। तो सबसे पहला फैक्ट जो है इसके अंदर कि नेक्स्ट से शुरू करते हैं। तो हमारा ये फैक्ट क्या है कि इंडिया में सबसे ज़्यादा गरीब लोग रहते हैं, ठीक है। तो हमको पता है 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग इंडिया में गरीबी 22% है, ठीक है, 22% थी और मतलब अराउंड एक्चुअली 21 पॉइंट समथिंग था, बट ओवरऑल हम मान सकते हैं 22% के आसपास थी। अब हमको पता है ऐसे बहुत सारे कंट्रीज़ हैं वर्ल्ड में जहाँ पे गरीबी इससे भी ज़्यादा है, 40% भी है, 45% भी है, उससे भी ज़्यादा है। पर फिर भी ऐसा कोई भी कंट्री वर्ल्ड में नहीं है जहाँ पे इतने ज़्यादा नंबर ऑफ पुअर पीपल रहते हैं। यहाँ पे गरीब ज़्यादा हैं, लोग ज़्यादा हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि इंडिया का पॉपुलेशन ज़्यादा है। तो उस ज़्यादा पॉपुलेशन का जब 22% निकाला जाएगा तो वो नंबर भी ज़्यादा ही आएगा। तो इंडिया में हालांकि गरीबी 22% के आसपास है, अब कम भी हो गया होगा, ये डेटा पुराना है, पर फिर भी लोग जो सबसे ज़्यादा गरीब हैं, नंबर ऑफ़ पीपल, वो इंडिया में है। इंडिया में हर चौथा इंसान गरीब है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, इंडिया में हर एक चौथा इंसान गरीब है। इंडिया में दो स्टेट जो सबसे ज़्यादा गरीब हैं वो है बिहार और उड़ीसा, ठीक है। 2011 ग्यारह का जो सेंसस था उसके अकॉर्डिंग छत्तीसगढ़ सबसे गरीब स्टेट था, ठीक है। पर वापस से ऐसा कुछ देखने में आ रहा है कि बिहार वापस से और गरीब कैटेगरी में आ रहा है, छत्तीसगढ़ से आगे बढ़ गया है गरीबी में। ओके, अब है मीनिंग ऑफ poverty. Poverty का मतलब क्या है, गरीबी का मतलब क्या है? तो गरीबी का मतलब है एक ऐसा सिचुएशन जिस सिचुएशन में इंसान अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति भी ना कर पाए, उस सिचुएशन को हम गरीबी कहेंगे, सिंपल वर्ड्स में, ठीक है। तो मूलभूत आवश्यकताओं में रोटी, कपड़ा, मकान, एजुकेशन, हेल्थ। तो जब इंसान वो भी अफोर्ड नहीं कर पा रहा तो हम बोलते हैं वो इंसान गरीब है। ये तो डेफिनेशन हो गया छोटा सा। इसके अलावा क्या-क्या चीज़ें इसके अंदर होगी, गरीबी में क्या चीज़ें हम देख पाएंगे, हम बोलेंगे वो इंसान गरीब है, कोई फैमिली गरीब है। तो सबसे पहली चीज़ है हंगर, ठीक है। किसी फैमिली में किसी को भूख लगी है, लोग भूखे हैं, बट वो खाना अफोर्ड नहीं कर पा रहे।
वो शेल्टर अफोर्ड नहीं कर पा रहे, रहने के लिए एक शेल्टर, घर प्रॉपर अफोर्ड नहीं कर पा रहे, अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज पा रहे हैं, घर में कोई बीमार पड़ता है तो उसका इलाज नहीं करा पाते हैं, ठीक है। और इस सबसे बड़ी चीज़ है हेल्पलेसनेस, कि वो हेल्पलेस फील करते हैं। अब हेल्पलेस फील करते हैं मतलब जैसे तुम्हें याद होगा बुक में एक स्टोरी गिवन था और उस स्टोरी में क्या था कि एक फैमिली है जहाँ पे जो फादर था उसको टीबी हो गया था, तो उसकी डेथ हो गई, ठीक है, उनकी डेथ हो गई। जब उनकी डेथ हो गई तो उसके बाद मदर को भी पता चला, उन डायग्नोसिस किया गया, उनका भी, उनको पता चला उनको भी टीबी है। तो अब फैमिली में सब लोग जान रहे हैं कि अगर वो इलाज नहीं कराते हैं तो क्या होगा रिज़ल्ट, सब लोग जानते हैं। पर ये सिचुएशन जानने के बाद भी वो नहीं करा पा रहे हैं, ठीक है। तो हेल्पलेस मतलब क्या, एक ऐसा सिचुएशन जहाँ पे हमारा कंडीशन बहुत ख़राब है किसी भी तरह से, पर उस सिचुएशन को इम्प्रूव करने के लिए हम कुछ कर भी नहीं पा रहे हैं, तो हम हेल्पलेस फील करेंगे, ठीक है। तो वो हेल्पलेसनेस वाली सिचुएशन है, हमें कहीं से उम्मीद नहीं है, कहीं से कोई हेल्प आ रही है। देन सोशल साइंटिस्ट्स के अकॉर्डिंग Poverty क्या है, तो उनके अकॉर्डिंग उन्होंने क्या करा है, उन्होंने कुछ इंडिकेटर्स देख लिए हैं कि अगर ये इंडिकेटर्स हैं कुछ, अगर ये पॉजिटिव शो हों, अच्छे अच्छे शो हों तो गरीबी नहीं है, अगर ये अच्छे इंडिकेशंस नहीं देते तो गरीबी है, ठीक है। तो अगर कोई पढ़ा लिखा है तो मोस्ट, ठीक है, मोस्टली ऐसा ही होगा कि उसे काम मिल जाएगा और गरीब वो नहीं होगा, ठीक है। तो सबसे बड़ा रीज़न होता है इलिटरेसी, निरक्षरता। अगर कोई इंसान को पढ़ना लिखना नहीं आता है तो उसके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कम हो जाएगी, ठीक है। तो उसको काम भी फिर उतना ठीक तरह, ठीक पेमेंट वाला नहीं मिल पाएगा और वो गरीब हो सकता है। इसके अलावा मैल न्यूट्रिशन यानी कुपोषणता, अगर कोई इंसान, ठीक है, हेल्दी नहीं है, न्यूट्रिशन की कमी है, वो इंसान हेल्दी नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, वो अच्छे से काम नहीं कर पाएगा, ज़्यादा देर तक काम नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो पेमेंट पे फिर उसके असर पड़ेगा, काम उसको कोई ऐसे इंसान को देना भी नहीं चाहेगा जो इंसान हर कुछ दिनों पे बीमार पड़ता है, ठीक है। फिर है लैक ऑफ जॉब अपॉर्चुनिटीज़। अब ठीक है, अगर किसी को काम ही ना मिले, वो इंसान, ठीक है, सब काम ही नहीं मिल रहा उसको, अब जॉब ही नहीं है उसके पास, तो कहाँ से, ठीक है, वो इंसान पेमेंट कहाँ से आएगा उसके पास, तो गरीबी अपने आप ही श्योर हो जाएगी ऐसी सिचुएशन में। उसी तरह से अगर हम चाहते हैं गरीबी को कम करना, तो हम कोशिश करते हैं किसी इंसान को काम प्रोवाइड कर दें। तो अगर काम की कमी हो, एक इंसान को काम ही नहीं मिल रहा, तो फिर क्या है, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ तक उसकी एक्सेस नहीं है, पहुंच नहीं है, ठीक है। कंट्री में है हॉस्पिटल, सब कुछ है, इंसान बीमार है पर वो अफोर्ड ही नहीं कर पा रहा वो ट्रीटमेंट, वो अफोर्ड ही नहीं कर सकता हॉस्पिटल में जाना, तो ये सिचुएशन है गरीबी। सेफ ड्रिंकिंग वाटर, ठीक है, साफ़ पानी, अच्छा पानी पीने लायक, वहाँ तक भी पहुँच नहीं है।
ठीक है, तो हमको पता है जो हम कंटामिनेटेड वाटर पियेंगे, ठीक है, पॉल्यूटेड पानी पियेंगे, हमको कितनी प्रॉब्लम हो जाएगी। पर आप कर ही नहीं सकते कुछ, आपको पीना ही पड़ेगा वो, ठीक है, क्योंकि उनकी पहुँच ही नहीं है वहाँ तक। इसके बाद सैनिटेशन तक एक्सेस नहीं है, साफ़ सफाई तक एक्सेस नहीं है, क्योंकि इन इला-, इन लोगों को ऐसे इलाकों में रहना पड़ता है जो सैनिटेशन के लिहाज से ठीक नहीं है। स्लम्स में रह रहे हैं, झुग्गी झोपड़ियों में रह रहे हैं, जहाँ पे बहुत सारे लोगों को साथ में रहना पड़ता है। तो उतना ज़्यादा जितने क्राउडेड इलाके में हम रहेंगे, साफ़ सफाई का उतना ज़्यादा प्रॉब्लम देखने में आएगा। तो यहाँ पे सैनिटेशन के इश्यूज़ भी हैं। साथ में अक्सर ये लोग देखने में आते हैं कि जो सिटी होती है उसके आउटस्कर्ट्स में रहते होते हैं, है ना। अगर एक सिटी है तो सिटी इंटरनल इलाका जो होता है काफ़ी पॉश होगा, अच्छा होगा। तो ऐसे लोगों को, क्योंकि आउटस्कर्ट्स बाउंड्री सी जो होगी सिटी की, जहाँ पे सिटी फिनिश होता होगा, तो ऐसे इलाकों में ये लोग रहते हैं क्योंकि वहीं पे ये अफोर्ड कर पाएंगे रहना और वो इतना साफ़ नहीं होता है। Then causes of poverty, गरीबी के कारण क्या है? सबसे बड़ा कारण है लैंडलेसनेस, ज़मीन का ना होना। तो इसलिए अगर किसी इंसान के पास ज़मीन हो तो ऐसी सिचुएशन में वो इंसान काफ़ी कुछ कर सकता है उस ज़मीन के साथ। अगर ज़मीन उपजाऊ होगी तो खेती कर लेगा, ज़मीन उपजाऊ नहीं होगी तो ऐसे सिचुएशन में वो रेंट पे दे सकता है, खुद का कोई काम शुरू कर सकता है और गरीबी वाला प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। ज़मीन का ना होना गरीबी का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। दूसरा बहुत बड़ा प्रॉब्लम है अनएम्प्लॉयमेंट। काम ही नहीं मिलेगा तो फिर गरीब तो रहेंगे ना, ठीक है, जब पैसे ही नहीं आएंगे तो गरीब रहेंगे। तो अनएम्प्लॉयमेंट बहुत बड़ा रीज़न है। Then India में बहुत ही बड़ा रीज़न है साइज़ ऑफ फैमिली, कि अगर कोई फैमिली में पेमेंट कम है, इतना इनकम नहीं आ रहा है और वो फैमिली अगर छोटी है तो प्रॉब्लम ज़रूर होगा, उनको प्रॉब्लम ज़रूर फेस करना पड़ेगा, पर वो प्रॉब्लम उतना सीवियरली फेस नहीं करना पड़ेगा जितना एक ऐसी फैमिली को फेस करना पड़ेगा जहाँ पे इनकम कम हो और नंबर ऑफ़ पीपल ज़्यादा हो, बहुत बड़ी बड़ी फैमिली हो, तो वो छोटी सी इनकम इतने लोगों के बीच में बटेगी, ठीक है, तो वहाँ पे Poverty का प्रॉब्लम और भी ज़्यादा सीवियर हो जाएगा। निरक्षरता तो कारण है ही, क्योंकि काम नहीं मिलेगा उस हिसाब का। आपकी हेल्थ ठीक नहीं है तो भी आपको कोई काम नहीं देना चाहता। अगर काम मिल भी गया तो आप उतना ज़्यादा पोटेंशियल के साथ काम नहीं कर पाओगे, ठीक है। जो इंसान बार बार बीमार पड़ता है तो वो उतने लॉन्ग आवर्स तक काम नहीं कर पाएगा जितना एक फिट इंसान कर पाएगा, उतना ज़्यादा एफिशिएंटली काम नहीं कर पाएगा जितना एक फिट इंसान कर पाएगा। इसके अलावा है चाइल्ड लेबर, जो बच्चों से काम कराया जाता है तो उनको पेमेंट क्या दिया जाता है, बहुत ही कम दिया जाता है, तो वो भी गरीबी का कारण है। अब वो बच्चा अगर उस टाइम पे चाइल्ड लेबर के तौर पे काम ना कराया जाए, उससे उसको एजुकेट कर दिया जाए, तो आगे जाके उसका लाइफ बेटर हो जाएगा। फिर है हेल्पलेसनेस, जो हमने डिस्कस कर लिया है, ठीक है।
Then social exclusion. Social exclusion simple words में बोलें तो हम बोलेंगे सोसाइटी से एक तरह से अलग कर देना, किसी को निकाला जाना, अलग कर देना। अब इसको समझे कैसे, तो इसमें मतलब क्या है इसका? इसका मतलब है अगर पुअर पीपल को, जो गरीब लोग हैं, उनको मजबूर होना पड़े गरीब लोगों के साथ ही रहने के लिए, उस बेकार सराउंडिंग में रहने के लिए, तो हम बोलेंगे Social exclusion शो हो रहा है। जहाँ पे अगर कोई इंसान एक गरीब है तो उसको गरीब लोगों के साथ ही रहना पड़ेगा और उसे उन, उस बेकार सराउंडिंग के अंदर ही रहना पड़ेगा जहाँ पे साफ़ सफाई ना हो, सारी प्रॉब्लम्स हो, वैसी सराउंडिंग में ही उसको रहना पड़ेगा, बाकियों के साथ वो नहीं रह पा रहा। ठीक है, तो अब हम कहते हैं गरीबी, ये जो Social exclusion है, सोसाइटी से अलग कर देना किसी को, ये जो है गरीबी का कारण भी है और गरीबी का रिजल्ट भी है, दोनों चीज़ें हैं। ठीक है, अगर किसी को सोसाइटी से अलग कर दोगे वो इंसान अपने आप ही गरीब हो जाएगा, क्योंकि उसको जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ उतनी नहीं मिल पाएंगी, क्योंकि काम तो सोसाइटी देता है ना। तो अगर किसी एक इंसान को हम सोसाइटी से अलग कर दें, हम बोले नहीं आप वहीं रहोगे जहाँ बाकी लोग गरीब लोग रह रहे हैं, तो वहाँ पे उसे क्या जॉब की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। ठीक है, तो हम बोलते हैं गरीबी रिजल्ट भी है Social exclusion का और उसका रीज़न भी है। अच्छा, इसके अलावा ये कहते हैं ये एक प्रोसेस है, इसको एक प्रोसेस समझा जा सकता है जिसके थ्रू किसी इंसान को, कुछ लोगों को एक्सक्लूड कर दिया जाता है। ठीक है, यूज़ नहीं आ, करने दिया जाएगा सर्टेन फैसिलिटी, बेनिफिट, अपॉर्चुनिटी जो बाकियों को मिल पा रही है। और इंडिया में इसका बहुत ही बड़ा एग्जाम्पल है कास्ट सिस्टम। ठीक है, कास्ट सिस्टम। तो इतने लंबे टाइम तक जो लोअर कास्ट के लोग रहे हैं उनको कितना प्रॉब्लम फेस करना पड़ा है, क्योंकि जो ये कास्ट सिस्टम है ये बेस है वर्क पे कि कौन क्या काम करता है, इसके बेसिस पे इसको पूरा कैटेगराइज किया गया था। तो बहुत लंबे टाइम तक चाहे कोई इंसान लोअर कास्ट से बिलोंग करता हो और वो बहुत टैलेंटेड हो, उसको मौका ही नहीं दिया जाता था कुछ और काम करने का, कोई बेटर काम करने का, किसी डिफरेंट फील्ड में जाने का। तो ये बहुत बहुत ज़्यादा इंडिया में इसकी वजह से प्रॉब्लम रहा है, अभी भी है। अब है Vulnerability. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अगर एक सेम प्रॉब्लम आए, कोई एक प्रॉब्लम आए सबके लिए सेम है, पर उसका असर हम देखें कि कुछ लोगों पे बहुत ज़्यादा पड़े एज़ कंपेयर टू अदर्स, कुछ लोगों पे उसका असर बहुत ज़्यादा पड़ रहा है। ठीक है, तो हम बोलेंगे वो लोग वल्नरेबल हैं। अब ये सिचुएशन हम साफ तौर पे देख सक-, देख सकते हैं नेचुरल डिज़ास्टर्स के टाइम पे। अगर बाढ़ आए तो बाढ़ तो सबके लिए है, भूकंप आया भूकंप भी सबके लिए है, पर उसका असर कुछ लोगों पे सब पे पड़ेगा, असर सब पे पड़ेगा, कुछ लोगों पे उसका असर बहुत सीवियरली पड़ेगा, क्योंकि वो लोग पहले ही बुरे सिचुएशन में थे और जब ऐसा कुछ हो गया तो वो बिल्कुल बर्बाद हो जाएंगे।
जबकि कुछ लोग ऐसा पॉसिबल है हो कि अभी उनकी लाइफ बेकार हो गई बट कुछ टाइम बाद में वो रिकवर भी कर जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे लोग जो सेम प्रॉब्लम आने में सबसे ज़्यादा अफेक्टेड हों उनको हम कहते हैं वो वल्नरेबल हैं, और वो ऐसी सिचुएशन को हैंडल भी नहीं कर पाते, उनमें इतनी काबिलियत नहीं है, इतना उनके पास पैसा, ठीक है, इकोनॉमिक एबिलिटी नहीं है कि वो ऐसी सिचुएशन को हैंडल कर पाएँ, भूकंप बाढ़ में जितना नुकसान हो उसको हैंडल कर पाएँ। अब इंडिया में ऐसे कौन से ग्रुप्स हैं जिसको हम वल्नरेबल बोल सकते हैं? तो चार मेजर ग्रुप्स हैं। इन चारों में से भी सबसे ज़्यादा जो वल्नरेबल है वो है शेड्यूल्ड ट्राइब। ये इंपॉर्टेंट है, शेड्यूल्ड ट्राइब सबसे ज़्यादा वल्नरेबल ग्रुप है। बाकी तीन कैजुअल लेबर जो काम करते हैं, ठीक है, मजदूर, एग्रीकल्चरल लेबर खेती में जो काम कर रहे हैं, और शेड्यूल्ड कास्ट सबसे ज़्यादा वल्नरेबल हम इसको मानते हैं। और नाइनटीन नाइन्टीज़ के डेटा के अकॉर्डिंग अगर हम जाएं, जो सर्वे वगैरह हुए, जो डेटा आया उस टाइम का, उसके अकॉर्डिंग जाएं, अगर उसको देखें तो हम देखते हैं कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स जो है इसको छोड़ दें तो बाकी सब ने अपना सिचुएशन इम्प्रूव किया है, बाकी सबका सिचुएशन इम्प्रूव हुआ है, इसके सिचुएशन में कोई इम्प्रूवमेंट देखने में नहीं आया है या हार्डली कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ है, ठीक है। अब इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है एक कि अगर हम बोलें गरीब हैं जो लोग, ऑफ कोर्स उनको बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, हम जानते हैं। अब अगर एक फैमिली गरीब है तो उस फैमिली के अंदर भी इनकम की इनइक्वालिटी है, आय की असमानता है, ठीक है। तो हम बोलते हैं जो पुअर फैमिली है उसमें सब सफ़र करते हैं, पुअर फैमिली में हर किसी को परेशानी होती है, पर कुछ लोगों की परेशानियां बाकियों के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है। कैसे? तो एक एग्जाम्पल अगर हम लें, अगर एक फैमिली गरीब है तो इनकम कम है, इनकम कम है तो ऐसी सिचुएशन में अगर फैमिली में एक लेडी बीमार पड़ जाए तो उस लेडी की हेल्थ को प्रायोरिटाइज नहीं किया जाएगा, बजाय कि अगर एक मेल बीमार पड़े तो उसको प्रायोरिटी दी जाएगी, ठीक है। तो ये है। अब हम बोलते हैं जो औरतें हैं, बूढ़े लोग हैं, बच्चे हैं और स्पेशली गर्ल चाइल्ड, इनको बोला जाता है ये पुअर, गरीबों में भी सबसे गरीब हैं, ठीक है। तो ये पुअर हैं अमंग्स द पुअरेस्ट. अच्छा, इसके बाद है inter state disparity. ये आज का लास्ट टॉपिक हम ले रहे हैं, inter state disparities. इसका मतलब ये है कि इंडिया में हर स्टे काफ़ी स्टेट्स गरीब हैं, हम जानते हैं, ठीक है, पर सारे स्टेट्स इक्वल लेवल के गरीब नहीं हैं। कुछ स्टेट्स हैं जहाँ पे गरीबी का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा सीवियर है, जबकि कुछ स्टेट्स में गरीबी ज़रूर है पर उतनी ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तो लेवल ऑफ गरीबी अलग अलग स्टेट में अलग अलग हमको देखने में आ रहा है, ठीक है। तो हमने बोला क्या, इंडिया में गरीबी कितना, बाईस परसेंट के आसपास, ठीक है। पर इंडिया में बीस स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी जो हैं वो इस वाले परसेंटेज से कम गरीबी उन स्टेट्स में है, जबकि जो स्टेट्स बच गए तो उन स्टेट्स में सोचो कितनी ज़्यादा गरीबी होगी। इन स्टेट्स में 22 से कम है गरीबी, तो बाकी जो बच गए उसमें गरीबी बहुत ज़्यादा होगी, तभी तो एवरेज 22 आया ना। ठीक है, तो इसमें यह है कि इंडिया में 20 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी जो हैं उनका Poverty रेशो हमारे नेशनल एवरेज यानी 22% से कम है, और बाकी जो जगह हैं उनमें बहुत ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम है, जैसे उड़ीसा, बिहार, असम, त्रिपुरा, यूपी, इन सब में। सबसे पुअर हम देख चुके थे बिहार, उड़ीसा। ये सर्वे 2001 और 2 के अकॉर्डिंग है, 1 और 2 के अकॉर्डिंग है, और 11 के अकॉर्डिंग सेंसस 11 के अकॉर्डिंग है छत्तीसगढ़। ठीक है, अब कुछ स्टेट्स ने कोशिश की है अपनी तरफ से गरीबी को कम करने के लिए, तो क्या-क्या ट्राई किया है। पंजाब और हरियाणा ने कोशिश किया कि वो एग्रीकल्चर पे ध्यान दे, ऐसे करके उन्होंने गरीबी कम किया। जो आ, तो ग्रीन रेवोल्यूशन भी तो आया था ना वहाँ पे, इस तरह से उनमें गरीबी कम हो गई। जो केरला है उन्होंने सोचा कि हम ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, मानव संसा-, संसाधन के विकास पे ध्यान दें। ठीक है, तो मानव संसाधन के विकास पे ध्यान देने का मतलब क्या है कि हम एजुकेशन और हम हेल्थ, इन दोनों सेक्टर्स पे ध्यान दें। तो अगर हम इंसान को पढ़ा लिखा दें, उसकी सेहत का ध्यान रख लें, तो फिर वो इंसान अपने आप ही एक एसेट बन जाता है। ठीक है, पैसा कमाने लायक बन जाएगा, देश के प्रोडक्शन में आ, अपना ठीक कंट्रीब्यूशन दे पाएगा। तो इस तरह से ऐसी पॉपुलेशन जो पढ़ी लिखी है और हेल्दी है वो देश के लिए बोझ नहीं बनती है, वो एसेट बनती है। तो इन्होंने इस चीज़ पे काम किया। जो वेस्ट बंगाल है इन्होंने लैंड रिफॉर्म्स लेके आए। ठीक है, लैंड रिफॉर्म्स मेजर को इन्होंने बहुत अच्छे तरह से इम्प्लीमेंट किया कि भाई ऐसा ना हो कि कुछ लोगों के पास ज़मीन बहुत सारी है और कुछ लोगों के पास है ही नहीं, वो लैंडलेस हैं। ये सिचुएशन ना हो तो इन्होंने लैंड रिफॉर्म मेजर्स को बहुत अच्छे तरह से अपने स्टेट में अपनाया। इसके बाद है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, इन्होंने public distribution of food grains को शुरू किया। हमको पता है गरीबी का सबसे बड़ा रीज़न एक तरह से खाना ना होना है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो यही है। तो इन्होंने इस प्रॉब्लम को ही टैकल करने की कोशिश की और इन्होंने लोगों को सस्ते दामों पे कम से कम खाना मिल पाए इस चीज़ का इंतज़ाम कर दिया। चलो इसको आज इतना ही रखेंगे, अब नेक्स्ट वीडियो में जितना बच गया है उस सबको हम फिनिश कर देंगे।